नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Objective Center पर। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे लेथ मशीन और Lathe Operation पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो वीडियो शुरू करने से पहले जिन लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया है वो लोग वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। और आप लोग डेली सात बजे लाइव आ जाया करें सुबह में। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, फेस प्लेट किसे पकड़ने के लिए प्रयोग की जाती है? ऑप्शन है अनियमित जॉबों को पकड़ने के लिए, पहले से फिनिश किए गए जॉबों को, खोखले जॉबों को, केवल चौरस जॉबों को। तो देखिए जो फ्लेस जो फेस प्लेट रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं अनियमित जॉब को पकड़ने के लिए, हम लोग फेस प्लेट का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। फेस प्लेट का प्रयोग अनियमित आकार के जॉबों को पकड़ने में किया जाता है। फेस प्लेट वृत्ताकार और टी स्लॉट आकार की होती है। वृत्ताकार और टी स्लॉट का फेस प्लेट होता है। इन स्लॉटों में टी बोल्ट की सहायता से जाब को पकड़ सकते हैं। इसका प्रयोग ऐसे जाबों को पकड़ने के लिए किया जाता है जिनको लेथ पर दूसरे साधनों के द्वारा नहीं पकड़ा जा सकता है। यह गोलाकार आकार में ढलवा लोहे यानी कि कास्ट आयरन का बना होता है। दूसरा क्वेश्चन है आपके सामने कि टम्बलर गियर यूनिट में कितने गियर होते हैं? ऑप्शन है दो गियर, तीन गियर, एक गियर, चार गियर। तो देखिए जो टम्बलर गियर रहता है इसकी संख्या होती है कि जो यूनिट गियर होते हैं ये होता है, इसमें तीन गियर होता है। यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि टम्बलर गियर यूनिट में तीन गियर होते हैं। टम्बलर गियर लेथ का मुख्य अंग है। कुछ खरादों में यह हेड स्टॉक के अंदर व कुछ हेड स्टॉक के बाहर बाईं ओर लगा होता है। टम्बलर गियर यूनिट में तीन गियरों का एक सेट होता है। इन गियरों को एक लीवर के द्वारा सेट किया जाता है जो मशीन के बाईं ओर लगा होता है। तीसरा क्वेश्चन है, स्पेसिफिकेशन खराद का में क्या सम्मिलित नहीं होता है? खराद की स्पेसिफिकेशन में क्या सम्मिलित नहीं होता है? देखिए हम लोग जो खराद की स्पेसिफिकेशन करते हैं वो हम लोग करते हैं कि केंद्रों के बीच की दूरी से भी करते हैं, स्पिंडल की गतियों के आधार पर भी कर सकते हैं, और जाबों की अधिकतम बेस जो कैरेज पर घुमाकर टर्न कर सकते हैं, इन सबसे किया जा सकता है, लेकिन खराद की पूर्ण लंबाई से नहीं किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा कि खराद की स्पेसिफिकेशन में हमारा खराद की पूर्ण लंबाई सम्मिलित नहीं है। देखिए खराद की स्पेसिफिकेशन में निम्न चीज़ें सम्मिलित होती हैं, जैसे खराद के बेड से केंद्रों के बीच की दूरी, जब पर अधिकतम व्यास जो कैरेज के ऊपर आसानी से घुमाकर टर्न किया जा सके, तीसरा है कि केंद्रों के बीच की अधिकतम दूरी, पांचवा है आपका स्पिंडल की चाल, चौथा है पांचवा है आपका लेथ स्पिंडल के सुराख का अधिकतम व्यास, अतः खराद की निर्देशन में खराद की पूर्ण लंबाई सम्मिलित नहीं होता है।
चौथा क्वेश्चन है, हाफ नट किसके लिए प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है कैरेज को अनुदैर्ध्य फीड देने के लिए, चूड़ी काटने के लिए, क्रॉस फीड को अनुदैर्ध्य फीड में बदलने के लिए, क्रॉस स्लाइड का ढीलापन दूर करने के लिए। तो देखिए जो हाफ नट रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं चूड़ी काटने के लिए, हाफ नट का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। हाफ नट का प्रयोग लेथ मशीन पर हम लोग थ्रेड यानी कि चूड़ी काटने के लिए करते हैं। थ्रेड चेसिंग डायल द्वारा हाफ नट को बार बार चूड़ी के एक ही स्थान पर इंगेज किया जाता है जिस पर चूड़ी प्रारंभ की गई है थी। पांचवा क्वेश्चन है कि ड्राइविंग प्लेट किस के लिए प्रयोग की जाती है? ऑप्शन है शाफ्ट को डाग कैरियर या जॉब कैरियर की सहायता से केंद्रों के मध्य घुमाने के लिए, जॉब को फेस करने के लिए, जॉब पर चूड़ी काटने के लिए, जॉब पर आंतरिक ऑपरेशन करने के लिए। तो देखिए जो ड्राइविंग प्लेट रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं शाफ्ट को डाग कैरियर या जॉब कैरियर की सहायता से केंद्रों के मध्य घुमाने के लिए हम लोग ड्राइविंग प्लेट का प्रयोग करते हैं। ड्राइविंग प्लेट का प्रयोग शाफ्टों को डाग कैरियर या जॉब कैरियर की सहायता से केंद्रों के मध्य घुमाने के लिए किया जाता है। ड्राइविंग प्लेट ढलवा लोहे की बनी होती है। इसका व्यास फेस प्लेट की अपेक्षा कम होता है। इसके फेस पर एक पिन कसी होती है। यह भी चक की भांति हेड स्टॉक स्पिंडल पर कसी जाती है। छठा क्वेश्चन है कि खराद बेड यानी कि लेथ बेड सामान्यतः किस मटेरियल से बनाया जाता है? ऑप्शन है cast iron, mild steel, non iron material, stainless steel. तो देखिए जो लेथ बेड रहता है यह हमारा ढलवा लोहे यानी कि कास्ट आयरन का खराद का आधार बनाया जाता है। यहाँ पे हमारा ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। देखिए जो लेथ का बेड होता है या मशीन का एक मुख्य अंग होता है बेड, लेथ मशीन का बेड आधार का कार्य करता है। इस पर सभी स्थिर व अस्थिर भाग जुड़े रहते हैं या चलते हैं। यह ढलवा लोहे का बना होता है। इसके आधार पर दो अनुदैर्ध्य दीवारें होती हैं जो क्रॉस वेबों द्वारा जुड़ी होती हैं। सातवां है कैच प्लेट का आकार कैसा होता है? ऑप्शन इसके फेस पर टी स्लॉट तथा सीधी स्लॉट कटी होती है, केवल टी स्लॉट कटी होती है, एक या अधिक स्लॉटें कटी होती हैं, केवल एक स्लॉट होती है। तो देखिए जो कैच प्लेट का आकार होता है यह होता है हमारा केवल एक स्लॉट कटी होती है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। कैच प्लेट आकार में ड्राइविंग प्लेट की भांति होती है, अंतर केवल इतना होता है कि इसमें पिन नहीं कसी होती है। इसके स्थान पर इसमें एक you slot तथा एक स्ट्रेट स्लॉट कटी होती है। इसमें वेट टेल कैरियर फंसाकर जॉब को घुमाया जाता है। आठवां क्वेश्चन है कि टेपर टर्निंग अटैचमेंट द्वारा टेपर की गणना करने के लिए हम लोग कौन सा फार्मूला यूज करते हैं? तो देखिए इसके लिए हम लोग जो फार्मूला यूज करते हैं वह हमारा फार्मूला रहता है कि tan theta equal to capital D minus small D by L होता है। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, एट का ए आंसर करेक्ट होगा। सॉरी सॉरी ये यहाँ पे बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, tan theta equal to यल है। यहाँ पे हमारा tan theta equal to capital D minus small D by two L आता है। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा एट का। यहाँ पे देखिए जो फार्मूला रहता है टेपर टर्निंग अटैचमेंट द्वारा टेपर की गणना करने के लिए रहता है capital D minus small D by two L, tan theta equal to capital D minus small D by two L. यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर, हमें लगा था कि यहाँ पे ये टू एल है इसलिए पहला आंसर हो गया था गलती से, तो यहाँ पे capital D by two L होगा, capital D minus small D by two L, C answer correct होगा यहाँ पे। देखिए टेपर टर्निंग अटैचमेंट द्वारा टेपर की गणना शुद्ध करने के लिए tan theta equal to capital D minus small D by two L का प्रयोग किया जाता है। टेपर टर्निंग में उपयोग होने वाले जो मूल तत्व होते हैं वो रहता है कैपिटल डी हमारा टेपर का बड़ा व्यास रहता है इंच में, एम एम या इंच में। टेपर का छोटा व्यास स्मॉल डी रहता है एम एम या इंच में। टेपरित भाग की लंबाई एल होता है एम एम या इंच में, और जो टेपर एंगल होता है हमारा थीटा होता है। मार्श टेपर में अनुपात कितना होता है? देखिए जो मार्श टेपर रहता है इसका हमारा जो रेशियो रहता है वह एक अनुपात बीस का अनुपात रहता है मोर्स टेपर में। तो यहाँ पे हमारा दिया है कि लेथ के टेल स्टॉक स्पिंडल पर बोर मोर्स टेपर में बना होता है, इसका अनुपात एक अनुपात बीस का होता है। मोर्स टेपर लेथ के हेड स्टॉक, टेल स्टॉक तथा ड्रिलिंग मशीन की स्पिंडल बोर में प्रयोग की जाती है। दसवां क्वेश्चन है यहाँ पे कि मानक मोर्स टेपर कितने साइजों या नंबरों में मिलती है? ऑप्शन है seven N O S, ten N O S, चौदह एन ओ एस, बारह एन ओ एस। तो देखिए जो मानक मोर्स टेपर होता है यह हमारा जितने साइजों में मिलता रहता है सेवन पे मिलता है, सेवन नंबरों नंबर पे उपलब्ध होता है। तो मानक मोर्स टेपर सात नंबरों जीरो से लेकर छः में उपलब्ध होता है। यह सभी साइज क्रम में है। जीरो नंबर वाला टेपर न्यूनतम साइज का तथा छः नंबर वाला अधिकतम साइज का होता है। मानक मोर्स टेपर तथा मानक मीट्रिक टेपरों का अधिकतर प्रयोग किया जाता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि टेपर को निम्न में से किसके द्वारा जांचा जाता है? तो देखिए जो टेपर रहता है इसको हम लोग जो मापते हैं इससे हम लोग टेपर गेज ब्लॉक के द्वारा मापते हैं। यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। टेपर गेज ब्लॉक के द्वारा टेपर की जांच की जाती है। टेपर टर्न अटैचमेंट द्वारा टेपर काटने का जो सूत्र होता है tan theta equal to capital D minus small D by two L होता है। ये फार्मूला यही होता है, capital D minus small D by two L होता है। टेपर टर्न अटैचमेंट द्वारा बाहरी तथा भीतरी टेपर काटे जाते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन है कि टेपर टर्निंग अटैचमेंट के द्वारा किस एंगल तक टेपर काट सकते हैं? ऑप्शन है पंद्रह, दस, बीस, तीस। तो देखिए जो टेपर टर्निंग अटैचमेंट के द्वारा हम लोग जितने एंगल तक टेपर काट सकते हैं वह रहता है हमारा एंगल दस डिग्री का। तो यहाँ पर हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, दस या बारह तक कर सकते हैं। तो टेपर टर्निंग अटैचमेंट की सहायता से बाह्य तथा आंतरिक दोनों टेपर काट सकते हैं। यह ऑटोमेटिक फीड का भी प्रयोग किया जा सकता है। टेपर टर्निंग अटैचमेंट के द्वारा टेपर एंगल जो रहता है इसे अल्फा से भी व्यक्त करते हैं और इसका जो मान होता है दस डिग्री या बारह डिग्री तक हम लोग सेट कर सकते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि स्टडी रेस्ट का प्रयोग हम लोग किस लिए करते हैं। ऑप्शन है जाब को सहारा देने के लिए, फेस प्लेट से बंधे जाब को सहारा देने के लिए, जाब को पकड़ने के लिए, जाब को घुमाने के लिए। तो देखिए जो स्टडी रेस्ट रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं जाब को सहारा देने के लिए। हम लोग स्टडी रेस्ट का प्रयोग करते हैं। जो जाबें लंबी रहती हैं उनको हम लोग पकड़ने के, उस टेक देने के लिए यानी कि सपोर्ट देने के लिए हम लोग स्टडी रेस्ट का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे वही लिखा है कि स्टडी रेस्ट का प्रयोग जाब को सहारा देने के लिए किया जाता है। यह पतली व खोखली छड़ों वाली जाब की टर्निंग करनी हो तो उसमें कंपन आ सक, सकता है। यह कंपन या टेढ़ापन जाब की लंबाई व टूल के दबाव के कारण पैदा होती है। इस दौर को दूर करने के लिए सुदृढ़ आधार प्रदान करने के लिए स्टडी रेस्ट का प्रयोग किया जाता है। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि मैंड्रिल किस लिए प्रयोग की जाती है। तो देख ऑप्शन है आपके सामने कि जाब को उच्च गति पर घुमाने के लिए, जाब को मजबूती से पकड़ने के लिए, जाब बोर को संकेंद्र बांधने के लिए, स्टेप्ड जाब के पहले स्टेप के अनुसार बनाने के लिए। तो देखिए जो मैंड्रिल रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं जाब बोर के संकेंद्र बांधने के लिए। लेथ मैंड्रिल एक प्रकार की जाब को पकड़ने का साधन है। इसका प्रयोग मुख्यतः जाब की बाहरी सतह को बोर की पहले से रीमर या बोरिंग की गई सतह के संकेंद्र घुमाने के लिए किया जाता है। इसके दोनों सिरों पर केंद्र लगे होते हैं, जिस कारण इनका प्रयोग केंद्रों के मध्य पकड़कर कैरियर की सहायता से घुमाया जाता है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि ट्रेवलिंग स्टडी को कहाँ पर कसा जाता है। ऑप्शन लेथ स्पिंडल पर, लेथ बेड पर, टूल पोस्ट पर, कैरेज पर। देखिए जो ट्रेवलिंग स्टडी रहता है इसे हम लोग जो बांधते हैं वह कैरेज पर बांधते हैं। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, कैरेज पर। ट्रेवलिंग स्टडी रेस्ट ये सी आकार के ढलवा लोहे का बना होता है। इसमें जबड़े 90 डिग्री अथवा किसी विशेष एंगल पर सेट किए जाते हैं। इसे कैरेज के साथ बोल्टों की सहायता से कसा जाता है। जाब के सिरे पर कट लगाकर उसके जबड़े जाब के साथ सटा दिए जाते हैं। इस प्रकार यह कटिंग टूल के सामने जाब को ठोस आधार प्रदान करती है तथा टूल के पीछे साथ साथ चलती है, इसलिए इसे फॉलोवर स्टडी भी कहते हैं। अब है सोलह नंबर का क्वेश्चन कि निम्न में से कौन लेथ स्टडी रेस्ट का प्रकार है। तो देखिए तो यहाँ पे जो फिक्स स्टडी रेस्ट है ये भी आपका लेथ स्टडी रेस्ट का प्रकार है। ट्रेवलिंग स्टडी रेस्ट भी यह भी लेथ स्टडी का प्रकार है। और ये जो हमारा रोलर स्टडी रेस्ट ये भी हमारा लेथ स्टडी का प्रकार है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी हैं। तो देखिए लेफ्ट लेथ स्टडी रेस्ट जो रहता है हमारा चार प्रकार का होता है। एक फिक्स स्टडी रेस्ट होता है, दूसरा हमारा ट्रेवलिंग स्टडी रेस्ट होता है, तीसरा हमारा रोलर स्टडी रेस्ट होता है, चौथा हमारा रिवॉल्विंग स्टडी रेस्ट होता है। अतः roller study rest study rest का प्रकार ये गलत है। सत, अब सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि सुमेलित करिए, सेंटर का प्रकार है एक तरफ, दूसरा उसका दिया है प्रयोग। तो यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर होगा?
अब आपको सही दिख रहा होगा कि सेंटर का प्रकार एक तरफ दिया है, दूसरा आपका प्रयोग दिया है। तो देखिए जो बाल सेंटर रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं कि ऑफसेट विधि द्वारा टेपर काटते समय इसका प्रयोग हम लोग करते हैं बाल सेंटर का। और जो हाफ सेंटर रहता है, हाफ सेंटर का प्रयोग हम लोग करते हैं कि जाप की फेसिंग के समय किया जाता है हाफ सेंटर का प्रयोग। और जो रिवॉल्विंग सेंटर रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं तेज गति पर घुमाते जाप को सहारा देने के लिए करते हैं। और जो डिप्ड सेंटर रहता है इसका प्रयोग हम लोग अधिक आयु लंबी होती है, इसकी जो होती है डिप्ड सेंटर, इसकी आयु बहुत लंबी होती है। तो यहाँ पे हमारे डी सी बी ए आ रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे हमारा करेक्ट होगा। यहाँ पे देखिए दिया है जो बाल सेंटर है इसका अग्रभाग बाल के आकार में बना होता है, यह कम घिसता है। यह सेंटर ऑफसेट विधि द्वारा टेपर टर्निंग के समय प्रयोग की जाती है। और जो हाफ सेंटर रहता है इसे अर्ध केंद्र के नाम से भी पुकारा जाता है। इसका प्रयोग जब आपको बिना किसी विघ्नता के फेसिंग करने के लिए प्रयोग किया जाता है। और जो हमारा रिवॉल्विंग सेंटर है इसका प्रयोग उच्च गति वाले भारों भारी जाबों को सहारा देने के लिए भी हम लोग रिवॉल्विंग सेंटर का प्रयोग करते हैं। और जो टिप्ड सेंटर रहता है इस सेंटर की सैंक माइल्ड स्टील की बनी होती है, यह अग्रभाग कार्बाइड टिप की बनी होती है और इसकी जो आयु होती है यानी कि टूल लाइफ इसकी ज़्यादा होती है। अब है अट्ठारह नंबर का क्वेश्चन कि आपको सुमेलित करना है, तो आपके सामने ये रहा, सुमेलित करना है आपको। देखिए जो स्टेप्ड मैंड्रिल रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं विभिन्न बोर वाले जब को नट की सहायता से कसकर पकड़ा जाता है स्टेप्ड मैंड्रिल द्वारा। और जो हमारा रहता है चूड़ी वाला मैंड्रिल जो रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं भीतरी चूड़ी वाले जाप को टर्न करने के लिए हम लोग चूड़ी वाला मैंड्रिल यूज करते हैं। और जो गैंग मैंड्रिल रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं बहुत से जाबों को एक ही समय टर्न करने के लिए प्रयोग करते हैं। और जो प्लेन मैंड्रिल रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं कि जिस समय जाबों के भीतरी व्यास एक समान ना हो वहाँ पे हम लोग प्लेन मैंड्रिल का प्रयोग करते हैं। और जो एक्सपेंशन मैंड्रिल रहता है यह आम कार्यों के लिए प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे हमारा ऐसा correct answer option number A दिख रहा है, तो हमारा ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे हम लोग पढ़ लेते हैं इसके बारे में। जो स्टेप्ड मैंड्रिल रहता है इस पर भिन्न भिन्न साइज के स्टेप बने होते हैं, इसलिए इसका प्रयोग भिन्न भिन्न साइज के बोर वाले जाबों को टर्न करने के लिए किया जाता है। और जो चूड़ी वाला मैंड्रिल रहता है इसके अग्रभाग पर चूड़ी कटी होती है जिस पर भीतरी चूड़ी वाले जाब चढ़ाकर टर्न किए जाते हैं। अब हमारा गैंग मैंड्रिल, तो गैंग मैंड्रिल जो रहता है इसका बॉडी जो होता है समांतर होता है। इसकी एक सिरे पर कॉलर तथा दूसरे सिरे पर चूड़ियाँ कटी होती हैं। इसके द्वारा बहुत से जाबों को एक ही समय में टर्न करने के लिए प्रयोग किया जाता है। और हमारा है अब इसके बाद प्लेन मैंड्रिल। तो प्लेन मैंड्रिल क्या होता है कि ठोस मैंड्रिल को प्लेन मैंड्रिल भी कहते हैं हम लोग। यह स्टील की हार्ड टेपर एवं ग्राइंड की हुई बेलनाकार की राड होती है और इसकी जो बॉडी होती है एक अनुपात है दो हज़ार टेपर में ग्राइंड की होती है। इसके सिरे बॉडी से कम साइज में बने होते हैं। इसका प्रयोग तब किया जाता है जब जाबों के भीतरी व्यास एक समान न हो। अब है हमारा एक्सपेंशन मैंड्रिल। तो एक्सपेंशन मैंड्रिल जो होते हैं हमारा दो प्रकार का होता है, एक होता है स्प्लिट बुश मैंड्रिल, दूसरा होता है एडजस्टेबल स्ट्रिप मैंड्रिल। और यह होता है जो एक्सपेंशन मैंड्रिल होता है ये हमारा आम कार्यों के लिए प्रयोग किया जाता है, मतलब जनरल पर्पज़ के लिए प्रयोग किया जाता है। अब नेक्स्ट है उन्नीस नंबर कि खराद में टेपर टर्निंग के समय जाब को किस एंगल किस एंगल मेजरिंग डिवाइस से जांच सकते हैं। देखिए जो खराद में जो टेपर टर्निंग के समय जाब को हम लोग जिस कोणमापी यंत्र का प्रयोग करते हैं वह हमारा एंगल मापी जो रहता है वह हमारा रहता है वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर रहता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर के यह डी आकार के होता है जिस पर जीरो से एक सौ अस्सी डिग्री दाएं से बाएं व जीरो से एक सौ अस्सी बाएं से दाएं तक एक एक डिग्री की मार्किंग की होती है तथा अक्ष बिंदु पर एक ब्लेड कसा होता है। इसके द्वारा एक डिग्री में किसी एंगल की माप कर सकते हैं। अतः टेपर टर्निंग के समय जाप के टेपर एंगल को वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर द्वारा जांचा जा सकता है। बीस नंबर क्वेश्चन है, एक Lathe पर खोखले वस्तु को पकड़ने के लिए प्रयुक्त केंद्र कौन सा है? तो कौन सा सेंटर प्रयोग करेंगे खोखले जाप को पकड़ने के लिए? ऑप्शन है आपके सामने half centre, pipe centre, revolving centre, square centre. तो अगर आपको खोखले वस्तु को पकड़ना है लेथ मशीन पर तो हम लोग क्या करते हैं, पाइप सेंटर का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। लेथ मशीन पर खोखले वस्तु को पकड़ने के लिए पाइप सेंटर का प्रयोग किया जाता है। इस सेंटर के आगला भाग जो रहता है इसका जो व्यास होता है बड़ा होता है तथा नोक जो होती है चपटी होती है, जबकि पतले तथा लंबे कारखंडों जैसे बुश, स्लिट और गियर आदि के बाहरी सतह की मशीनिंग के लिए हम लोग मैंड्रिल का प्रयोग करते हैं। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है कि नर्लिंग ऑपरेशन क्या है? तो देखिए जो नर्लिंग किया जाता है यह किया जाता है, नर्लिंग हम लोग प्रयोग करते हैं हाथ की पकड़ बनाने के लिए हम लोग सतह को खुरदरा करते हैं, तो ये हमारा कहलाता है नर्लिंग। तो देखिए किसी सतह पर हाथ द्वारा अच्छी पकड़ प्राप्त करने के लिए हम लोग नर्लिंग करते हैं और यह क्रिया जो होती है हमारा नर्लिंग कहलाती है। यह मुख्यतः सीधी, तिरछी व डायमंड आकृति में होता है। यह क्रिया नर्लिंग औजार को टूल पोस्ट में पकड़कर की जाती है। आप लोग देखे होंगे कि जहाँ पे हम हैंडल रहता है लोहे का जो होगा, तो वहाँ पे आप लोग देखे होंगे कि इस तरह से खांचा कटा रहता है, इस तरह से यह होता है, समझ लीजिए एक तरह का ग्रिप ही रहता है जिसे हम लोग पकड़ने के लिए यूज करते हैं। ये नर्लिंग की ओर रहता है, ये डायमंड नर्लिंग होता है।
बाईस नंबर क्वेश्चन है, किस धातु की कटाई के लिए कटिंग द्रव की आवश्यकता नहीं होती है? ऑप्शन है माइल्ड स्टील, ढलवा लोहा, एल्युमिनियम, कार्बन स्टील। तो जिस धातु की कटाई के लिए हम लोग कटिंग फ्लूइड की आवश्यकता नहीं होती है वो हमारा कास्ट आयरन रहता है। तो बाईस का यहाँ पे बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ढलवा लोहा। ढलवा लोहे की मशीनिंग के लिए कर्तन द्रव की आवश्यकता नहीं होती है क्योंकि इसमें ग्रेफाइट पाया जाता है जो स्नेहन में सहायक होता है। ढलवा लोहे में जो कार्बन की परसेंटेज मात्रा होती है वह लगभग दो परसेंट से अधिक होती है। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, एक खराद मशीन के सेल्फ सेंटर चक्के में जबड़ों की संख्या कितनी होती है? ऑप्शन है तीन, चार, पाँच, दो। तो देखिए जो सेल्फ सेंटरिंग चक रहता है इसमें जबड़ों की संख्या होती है तीन। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, सेल्फ सेंटरिंग चक में जबड़ों की संख्या तीन होती है। तीन जबड़ा चक्र जो होता है वह सार्वत्रिक चक्र यानी कि यूनिवर्सल चक्र कहलाता है। यह सेल्फ सेंटर्ड चक्र भी कहते हैं। इसमें सामान्यतः तीन जबड़े होते हैं। इसका अधिकतम प्रयोग होता है। इसके द्वारा वर्कपीस ठीक से केंद्र में पकड़ सकते हैं। इस चक का साइज बड़ी व्यास से लिया जाता है। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि खराद पर निम्न में से कौन सी क्रिया स्पिंडल की चाल न्यूनतम होगी? अगर देखिए न्यूनतम स्पिंडल की चाल कब होगी? जब हम लोग उस पर क्या करेंगे, थ्रेड कटिंग करेंगे। यानी कि अगर चूड़ी काटना है तो हम लोग क्या करेंगे, स्पिंडल की चाल कम रखेंगे। तो खराद पर चूड़ी काटने के लिए स्पिंडल की चाल न्यूनतम रखते हैं। खराद पर चूड़ी काटने की क्रिया सामान्यतः चूड़ी द्वारा किया जाता है। इसका अंतर्गत प्रयोग किए जाने वाले चूड़ी औजार यानी कि थ्रेड टूल का बिंदु उससे काटी जाने वाली चूड़ी के आकार का होना चाहिए। फाइन थ्रेड के खरादन के लिए औजार पर रैक एंगल का मान शून्य होना चाहिए, किंतु रुच्छ खरादन के लिए यानी कि रफ टर्निंग के लिए जो रैक एंगल का मान होता है यह पाँच से पच्चीस डिग्री तक रखा जाता है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न से कौन सी उत्पादन प्रक्रिया से खराद आधार यानी कि लेथबेड निर्मित होते हैं? ऑप्शन है रोलिंग, ड्राइंग, कास्टिंग, फोर्जिंग। तो उत्पादन प्रक्रिया से खराद आधार पर जो निर्मित होते हैं यह हमारा निर्मित होता है ढलाई द्वारा यानी कि कास्टिंग द्वारा होता है। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। लेथ बेड के उत्पादन के लिए ढलाई प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है। रोलिंग प्रक्रिया में धातु की सिल्लियों को रोलरों के बीच गुजार कर पतली धातु के रूप में प्राप्त किया जाता है, जबकि लंबाई बढ़ाना, अनुप्रस्थ काट बढ़ाना, मोड़ना आदि ये सब फोर्जिंग प्रक्रिया के अंतर्गत आते हैं। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि क्षण टाइप टरेट लेथ में मशीनन किए जाने वाले जॉब को पकड़ा जाता है। ऑप्शन है थ्री जा चक में, फोर जा चक में, कॉलेट में, मैग्नेटिक चक में। तो देखिए जो बार टाइप के टरेट लेथ रहता है उसमें जो मशीनिंग करना रहता है उसमें जो आपको हम लोग जो पकड़ते हैं वह रहता है हमारा कॉलेट में पकड़ते हैं जब आपको। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, कॉलेट में पकड़ते हैं। कॉलेट का अधिकतर प्रयोग लंबी क्षण की बहुमात्रा में जॉब बनाने के लिए किया जाता है। इसके अतिरिक्त टूल रूम में छोटे जॉबों को परिशुद्ध सेंटर में पकड़ने के लिए भी किया जाता है। यह स्प्रिंग स्टील की बनी होती है। अधिकतर इसके अग्रभाग में टेपर सलाट कटी होती है तथा जो पीछे वाला भाग होता है वह हमारा ठोस होता है।
Twenty seven number question, tail stock केंद्र जो कार्यखंड के साथ नहीं घूमते हैं क्या कहलाते हैं? Option non revolving centre, live centre, dead centre, independent centre. तो देखिए वह जो टेल स्टॉक होता है, जो केंद्र जो कार्यखंड के साथ नहीं घूमता है वह हमारा कहलाता है डेड सेंटर, यानी कि मृत सेंटर कहलाता है। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा सत्ताईस का, मृत सेंटर या डेड सेंटर। टेल स्टॉक जो होता है, टेल स्टॉक सेंटर जो होता है यह वर्क पीस के साथ नहीं घूमता है, इसे हम लोग डेड सेंटर कहते हैं। टेल स्टॉक को ढीला हेड भी कह सकते हैं और आधार के अंदर के मार्गों पर आगे पीछे सरकाया जा सकता है। और यह क्या होता है कि जो लेथ बेड रहता है इसका क्या होता है, बाएं दाएं साइड में लगाया जाता है, यानी कि राइट साइड में यह लगा होता है। टेल स्टॉक जो रहता है यह राइट साइड में लगा होता है और जो लेफ्ट साइड में रहता है हमारा लाइव सेंटर रहता है, लाइव सेंटर रहता है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, किसी खराद पर एन चक्कर पर मिनट पर घूमने वाले एन एम एम व्यास के कार्यखंड के लिए कटिंग टूल का जो स्पीड होगा वह मीटर पर मिनट में कौन सा फार्मूला हम लोग यूज करते हैं। तो देखिए इसके लिए हम लोग जो फार्मूला यूज करते हैं ये हमारा रहता है pi D N upon one thousand M M per minute होता है, सॉरी मीटर पर मिनट होता है। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, अट्ठाईस का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो मशीनन की सभी संक्रियाओं के अंतर्गत कट कट औजार के कटाई किनारे यानी कि कटिंग एज के सापेक्ष कार्यखंड की गति की कटाई गति यानी कि कटिंग स्पीड कहते हैं। साधारणतः इसे मीटर पर मिनट में व्यक्त किया जाता है। इसके वर्क पीस का जो व्यास रहता है कैपिटल डी एम एम में रहता है और जो कटिंग स्पीड रहता है वह हमारा जो वी से व्यक्त करते हैं वह मीटर पर मिनट में हो। तो जो हमारा फार्मूला आता है V equal to pi D N upon एक हज़ार मीटर पर मिनट आएगा। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें अपने दोस्तों के साथ, और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दें और जाते जाते आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि थ्रेड चेजर किस लिए प्रयोग किए जाते हैं? आपसे नरम धातुओं पर चूड़ी काटने के लिए, शीघ्र चूड़ी काटने के लिए, चूड़ियों का आकार सही बनाने के लिए, हार्ड चूड़ी पर चूड़ी काटने के लिए। तो देखिए जो थ्रेड चेजर रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं चूड़ियों का आकार सही बनाने के लिए थ्रेड चेजर का प्रयोग करते हैं। अधिक परिश्रम से बचने, पहले से कट की गई चूड़ी को पकड़ने तथा एक मुंह वाले टूल द्वारा परिशुद्ध चूड़ियाँ काटने के लिए थ्रेड चेजिंग डायल का प्रयोग किया जाता है। थ्रेड चेजिंग डायल का मुख्य कार्य पहले से कटी चूड़ी पर टूल की स्थितियों को सुनिश्चित करता है तथा यह जाब एवं लीड स्क्रू चक्रों की संख्या के अनुपात को भी व्यक्त करता है।
तीस नंबर का क्वेश्चन है कि जो मूविंग मैंड्रिल रहता है इसका प्रयोग हम लोग किस में करते हैं? ऑप्शन है forging, wire drawing, tube drawing, metal cutting. देखिए जो मूवेल मूविंग मैंड्रिल रहता है यानी कि चल मैंड्रिल रहता है, इसका प्रयोग हम लोग करते हैं ट्यूब ड्राइंग यानी कि नलिका कर्षण में हम लोग मूविंग मैंड्रिल का प्रयोग करते हैं। पतले तथा खोखला कार कार्यखंड की मशीनन के लिए कार्यखंड को मैंड्रिल पर चढ़ाकर मशीनन किया जाता है। सामान्यतः मैंड्रिल उच्च कार्बन इस्पात के बनाए जाते हैं। मूविंग मैंड्रिल का प्रयोग ट्यूब ड्राइंग में किया जाता है। और जो मैंड्रिल होते हैं हमारे कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि हमारा हो गया simple mandrel, step mandrel, collar mandrel, screw mandrel, gang mandrel और है एक्सपेंशन मैंड्रिल और है हमारा cone mandrel. Thirty one number question है कि ड्रिलिंग यंत्र का पार्ट नहीं है। Option spindle, tool holder, table, cross slide. तो देखिए जो ड्रिलिंग डिवाइस का जो पार्ट नहीं है वह हमारा है कि क्रॉस स्लाइड। क्रॉस स्लाइड जो होता है ये हमारा लेथ का पार्ट होता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि ड्रिलिंग जो होता है, ड्रिलिंग में क्या होता है हमारा क्रॉस स्लाइड का प्रयोग नहीं किया जाता है, जबकि स्पिंडल, टूल होल्डर और टेबल ये सब ड्रिलिंग मशीन में होते हैं, जबकि क्रॉस स्लाइड हमारा लेथ मशीन में होता है। तो वही चीज़ यहाँ पे लिखा है कि लेथ स्पिंडल, औजार धारक, मेज आदि ड्रिलिंग के अंग पार्ट हैं, जबकि क्रॉस स्लाइड लेथ मशीन का अंग है। लेथ मशीन के मुख्य अंग head stock, tail stock, cross slide और टूल पोस्ट हैं। बत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि कौन सा हेड स्टॉक का भाग है? ऑप्शन है कैरेज, टूल पोस्ट। तो ऑप्शन है आपके सामने मेन स्पिंडल, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए जो मुख्य स्पिंडल होता है यह हेड स्टॉक का भाग है। हेड स्टॉक खराद का मुख्य भाग होता है। इसमें लगे स्पिंडल पर चक, फेस प्लेट, सेंटर इत्यादि लगाकर जाब को घुमाया जाता है। इसी में लगी पुल्ली के द्वारा जाब को भिन्न भिन्न गतियों पर घुमा सकते हैं। हेड स्टॉक कास्ट आयरन का बना एक बॉक्स नुमा आकृति नुमा होता है। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि लेथ सेंटर पर इंक्लूडेड एंगल कितना होता है? तो देखिए जो लेथ सेंटर का इंक्लूडेड एंगल होता है, इंक्लूडेड एंगल होता है हमारा सिक्सटी डिग्री। यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। वह सेंटर जो हेड स्टॉक स्पिंडल के स्लीव में लगा होता है उसे हम लोग लाइव सेंटर कहते हैं, तथा जो सेंटर टेल स्टॉक स्पिंडल में लगा होता है उसे हम लोग डेड सेंटर कहते हैं। इन सेंटर का अग्रभाग सिक्सटी डिग्री के इंक्लूडेड एंगल पर बना होता है। इसकी जो बॉडी होती है वह मॉस टेपर बनी होती है। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि सेंटर के भाग कौन कौन से हैं? देखिए जो सेंटर के भाग हैं वो हमारा होता है नोज भी होता है, नेक भी होता है, सेंक भी होता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। देखिए सेंटर के चार भाग होते हैं, नोज हो गया, नेक हो गया, सेंक हो गया, टैंग हो गया। ये हमारे चार भाग होते हैं। कौन कौन से? देखिए यहाँ पे नेक दिया है और ये जो है आपका टैंग है ये हमारा सेंक कहलाता है, और ये हमारा नोज, ये वाला जो है ये हमारा जो एंगल है ये हमारा नोज कहलाता है। इसको नोज कहते हैं, या इसी को हम लोग बाहर से कर लें क्योंकि ये दोनों सेम ही हैं, तो हमारा नोज यानी कि नाक है। नोज का जो होता है इंक्लूडेड एंगल सिक्सटी डिग्री होता है। सेंक, नेक और टैंक के मध्य टेपर वाला भाग होता है।
और जो टैंक रहता है यह सेंटर के सबसे पिछला वाला भाग होता है। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि फार्म टूल द्वारा टेपर टर्निंग की विधि कब उत्तम होती है? ऑप्शन है छोटे एवं कम एंगल के लिए, लंबे एवं कम एंगल के लिए, बहुत छोटी लंबाई में इच्छित कोण के लिए, केवल कोण के लिए। तो देखिए जो फार्म टूल द्वारा टेपर टर्निंग की विधि जब उत्तम होती है, कब उत्तम होती है? जब बहुत छोटी लंबाई में इच्छित कोण के लिए टेपर टर्निंग की जाती है। तो देखिए फार्म टूल द्वारा कम लंबाई वाले जॉबों को उत्तम विधि से टेपर टर्निंग की जाती है। फार्म टूल की कटिंग एज प्रोफाइल जॉब की प्रोफाइल के अनुरूप रखी जाती है। और ये जो औजार होते हैं दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सर्कुलर टाइप टूल, दूसरा होता है स्ट्रेट टाइप टूल। छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि टेल स्टॉक के द्वारा कौन सा कार्य किया जा सकता है? तो देखिए टेल स्टॉक के द्वारा कौन सा कार्य किया जा सकता है? तो दिया है पहला कि इसके स्पिंडल नोज में डेड सेंटर पकड़ सकते हैं, बिल्कुल सही है डेड सेंटर, क्योंकि टेल स्टॉक में हम लोग डेड सेंटर ही पकड़ते हैं। इसके स्पिंडल में ड्रिल चक, टेपर सेंक और रीमर आदि पकड़कर ड्रिल रीमिंग और ड्रिलिंग कर सकते हैं, तो ये बिल्कुल सही है, ये भी सही है। तीसरा है आपका सी आंसर कि इसके ऑफसेट करके टेपर टर्निंग कर सकते हैं, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। टेल स्टॉक के बहुत से कार्य होते हैं, जैसे कि इसे ऑफसेट करके टेपर टर्निंग भी कर सकते हैं, इसे स्पिंडल नोज में डेड सेंटर पकड़ कर पकड़ सकते हैं और इसके स्पिंडल में ड्रिल चक, टेपर सेंक व रीमर आदि पकड़कर ड्रिलिंग और रीमिंग कर सकते हैं। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है कि Lathe के निम्नलिखित भागों में से किसमें उच्च संपीड़न सामर्थ्य होनी चाहिए? ऑप्शन है bed, main spindle, lead screw, gear in head stock. देखिए Lathe के विभिन्न भागों में जिस उच्च यानी कि हाई कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होनी चाहिए वह हमारा रहता है बेड। बेड में क्या होना चाहिए? हमारा हाई कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होना चाहिए। बेड ढलवा लोहे यानी कास्ट आयरन से बनाया जाता है, जिस पर Lathe के कार्यकारी भाग यानी कि वर्किंग पार्ट्स डिपेंड होते हैं। यह मशीन की फाउंडेशन है। यह सभी अंग पर इस पर फिट होते हैं। कास्ट आयरन के निम्नलिखित गुण होते हैं, जैसे कि हाई संपीड़न सामर्थ्य और यह वियर रेजिस्टेंस भी होना चाहिए, या अधिक कंपन को भी यानी कि वाइब्रेशन को सहन कर सके ऐसा होना चाहिए। 42 नंबर क्वेश्चन है कि Lathe से ड्रिलिंग करने के लिए ड्रिल को किसमें हम लोग पकड़ते हैं? तो देखिए अगर आपको लेथ मशीन पे अगर आपको ड्रिलिंग करना है तो हम लोग जो ड्रिल रहता है उसे हम लोग पकड़ते हैं टेल स्टॉक में। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, टेल स्टॉक। Lathe से ड्रिलिंग करने के लिए हम लोग जो ड्रिल टूल रहता है उसे हम लोग टेल स्टॉक में पकड़ते हैं और टेल स्टॉक के स्लीव के टेपर में डेड सेंटर के स्थान पर लगाया जाता है। टेल स्टॉक का हैंड व्हील टेल स्टॉक के स्पिंडल के टेल स्टॉक कास्टिंग के अंदर तथा बाहर मूव कर सकता है। इसे हम लोग मास टेपर होता है, इसमें मास टेपर होता है। टेल स्टॉक के निम्नलिखित उद्देश्य होते हैं, जैसे कि Lathe Operation करने के लिए लंबे जामों को ढीले सिरे को सहारा देना और कटिंग टूल जैसे कि ड्रिल चक, ड्रिल्स और रीमर आदि को पकड़ना।
फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि Lathe बेड में होते हैं, तो देखिए Lathe बेड में क्या होते हैं आपको बताना। ऑप्शन है वी गाइड वेज और फ्लैट वेज का एक सेट, वी गाइड वेज और फ्लैट वेज का दो सेट, वी गाइड वेज और फ्लैट वेज के तीन सेट, वी गाइड वेज और फ्लैट वेज के चार सेट। तो देखिए जो Lathe बेड में क्या होता है आपका कि वी गाइड वेज और फ्लैट वेज का दो सेट होता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। बेड का वह भाग जिस पर खराद के स्लाइडिंग चलते हैं, जिन्हें बेड वेज या गाइड वेज कहते हैं। बेड वेज के आकार के अनुसार कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि हमारा हो गया flat wedge, flat bed wedge, V bed wedge, चपटे एवं वी दोनों को मिश्रित करके कॉम्बिनेशन बेड वेज बनाया जाता है, यानी कि कॉम्बिनेशन बेड वेज हो गया, बेड वेज हो गया। और हमारा चौथा हो गया गैप बेड वेज। ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि एक्मी थ्रेड के लिए टूल का एंगल कितना रखा जाता है। तो देखिए जो एक्मी थ्रेड रहता है इसका जो एंगल रहता है वो हमारा 29 डिग्री होता है। तो याद रखिएगा यहाँ पे सी आंसर करेक्ट होगा। बाकी और किसके किसके लिए कितना एंगल होता है आइए हम लोग उसे देख लेते हैं। तो यहाँ पे चूड़ी का प्रकार दिया और उस सामने उसका एंगल दिया है। तो बी एस डब्ल्यू चूड़ी का जो एंगल होता है हमारा पचपन डिग्री होता है और जो ब्रिटिश एसोसिएशन का होता है वह हमारा होता है forty seven point five degree, यानी कि साढ़े सैंतालीस डिग्री होता है। और जो एक्मी थ्रेड रहता है हमारा ट्वेंटी नाइन डिग्री होता है और जो मीट्रिक थ्रेड का जो एंगल होता है हमारा सिक्सटी डिग्री होता है। फोर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करें कि हैंड चेजर का प्रयोग किस लिए करते हैं। तो देखिए जो हैंड चेजर कर रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं स्टील की रड पर जो थ्रेड ख़राब हो गई है उन्हें ठीक करने के लिए हम लोग हैंड चेजर का प्रयोग करते हैं। तो हैंड चेजर का प्रयोग करते समय हाथ से पकड़ते हैं, लेकिन इसे नीचे आधार होना अति आवश्यक होता है। चेजर प्रायः हाई स्पीड स्टील के बने होते हैं, यह हाई एवं टेपर किए जाते हैं, हार्ड एवं टेपर किए जाते हैं। टैंक पर लकड़ी का बड़ा हत्था लगा देते हैं। इनका प्रयोग अधिकतर खराब व पहले से कटी चूड़ियों को सही रूप व साफ करने के लिए किया जाता है। मशीन चेजर कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि आपका हो गया रेडियल चेजर, स्पर्श रेखीय चेजर और वृत्ताकार चेजर। छियालीस नंबर क्वेश्चन है कि पहले ड्रिल किए हुए, हुए होल को बड़ा बनाने के लिए हम लोग कौन सा टूल को क्या कहते हैं। तो मतलब पहले ड्रिल किए हुए होल को बड़ा करने के लिए प्रयोग होने वाले टूल को हम लोग क्या कहते हैं। ऑप्शन है facing tool, turning tool, form tool, boring tool. तो देखिए पहले ड्रिल किए हुए होल को अगर हमें बड़ा करना है तो उसके लिए हम लोग जो टूल यूज करते हैं उस टूल का नाम रहता है बोरिंग टूल। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, बोरिंग टूल। पहले से ड्रिल किए हुए होल को बड़ा बनाने के लिए हम लोग बोरिंग टूल का प्रयोग करते हैं और यह प्रोसेस हमारा बोरिंग कहलाता है। बोरिंग क्रिया में आकार को बढ़ाकर सही साइज में लाना तथा उत्तम फिनिश प्राप्त करने के लिए की जाती है।
47 नंबर क्वेश्चन है कि किसके माध्यम से कैरेज को लीड स्क्रू के द्वारा शक्ति पारित की जाती है। ऑप्शन है half nut, gear box, apron mechanism, rack and pinion. तो देखिए कैरेज को लीड स्क्रू के द्वारा हम लोग शक्ति पारित जो करते हैं यह हम लोग करते हैं एप्रन मैकेनिज्म के द्वारा, यानी कि यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, एप्रन मैकेनिज्म के द्वारा करते हैं। भिन्न भिन्न पिच की चूड़ी काटने के लिए गियर ट्रेन या गियर बॉक्स की सहायता से लीड स्क्रू को विभिन्न गतियों में घुमाया जाता है। इसके दोनों भागों में विभिन्न नट जो ऊपर नीचे स्लाइड करता है जिसे हाफ नट कहते हैं। जब थ्रेडिंग लीवर को ऊपर उठाते हैं तो एप्रन में लगे हाफ नट लीड स्क्रू को पकड़ लेते हैं, जिससे कैरेज को चाल मिलती है और चूड़ी काटी जाती है। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है कि खराद पर किसी कटिंग को मशीनन के लिए किसमें पकड़ा जाना चाहिए। ऑप्शन है फेस प्लेट में, थ्री जा चक में, फोर जा चक में, मैग्नेटिक स्पिंडल में। तो खराद पर किसी कास्टिंग को मशीनन करने के लिए हम लोग जो पकड़ते हैं उसे हम लोग पकड़ते हैं फोर जा चक में। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा फोर जा चक। खराद पर किसी कास्टिंग को मशीनन के लिए फोर जा चक में पकड़ा जाता है। फोर जा चक को इंडिपेंडेंट चक भी कहते हैं। इसमें चार चक चार जा होते हैं जिन्हें चक्की की सहायता के द्वारा अलग अलग चलाकर जाब को पकड़ते हैं। इसके जा को उल्टा करके बड़े माप के जाब को भी पकड़ सकते हैं। इनको इसकी पकड़ दूसरे चक की अपेक्षा अधिक होती है। 49 नंबर क्वेश्चन है कि कैपेस्टन जो Lathe होता है में जो टरेट Lathe चढ़ाया जाता है, तो कैपेस्टन Lathe में टरेट Lathe जो चढ़ाया जाता है किसके किस पर चढ़ाया जाता है? ऑप्शन कंपाउंड रेस्ट पर चढ़ाया जाता है, बैक टूल पोस्ट पर, हेड स्टॉक पर, रैम सैडल पर रैम की शार्ट स्लाइड को सरका कर। देखिए जो कैपेस्टन Lathe रहता है उसमें जो टरेट Lathe को हम लोग चढ़ाते हैं यह हम लोग चढ़ाते हैं सैडल पर रैम की शार्ट स्लाइड को सरका कर चढ़ाते हैं। यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। कैपेस्टन Lathe व टरेट Lathe अधिक उत्पादन कार्यों के लिए प्रयोग में लाई जाती हैं। इन मशीनों में टेल स्टॉक के स्थान पर छः या आठ पहल वाला टरेट हेड लगा होता है जो अपने केंद्र पर घूमता है। पचास नंबर क्वेश्चन है कि सेंटर गेज किस लिए प्रयोग की जाती है। ऑप्शन है थ्रेड की पिच जांचने के लिए, थ्रेडिंग टूल का एंगल जांचने के लिए, थ्रेड की पिच जांचने के लिए। तो यहाँ पे ये ये सेम हो गया है ए और सी, और डी है यहाँ पे कि टूल को सही सेंटर हाइट पर सेट करने के लिए। तो देखिए जो सेंटर गेज रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं कि टूल को सही सेंटर हाइट पर सेट करने के लिए हम लोग सेंटर गेज का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, टूल को सही सेंटर हाइट पर सेट करने के लिए सेंटर गेज का प्रयोग करते हैं। तो टूल को सही सेटिंग करने के लिए सेंटर गेज का प्रयोग किया जाता है। यह टूल की नोच की स्थिति सेंटरों को लाइन करने से ऊपर होती है तो रैक एंगल बढ़ जाता है और क्लियरेंस एंगल घट जाता है, इससे कटिंग एंगल भी घट जाएगा। 51 नंबर क्वेश्चन है कि Lathe पर स्पिंडल की विभिन्न गति प्राप्त करने के लिए क्या किया जाता है। ऑप्शन है arithmetical progression, geometrical progression, तो आपको पता होगा कि लेथ पर स्पिंडल के विभिन्न गति प्राप्त करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उस पर जियोमेट्रिकल प्रोग्रेशन करते हैं। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट होगा। तो देखिए हार्मोनिकल प्रोग्रेशन है, इसके बाद है डी। देखिए मशीन औजार की भरण यानी कि फीड तथा स्पीड को ज्यामिति या जियोमेट्रिकल प्रोग्रेशन में डिजाइन किया जाता है। स्पिंडल की चालों को घटाने या बढ़ाने के लिए कोन पुली का प्रयोग करते हैं। पतली जाबों को टर्न करने के लिए स्पिंडल की चाल अधिक रखी जाती है और बड़े व्यास के जाब को टर्न करते समय चाल कम रखी जाती है। 52 नंबर क्वेश्चन है कि एक मैंड्रिल का प्रयोग किसे पकड़ने के लिए किया जाता है। ऑप्शन है इसेंट्रिक जाब को, हैवी जाब को, ए थिन जाब को यानी पतले जाब को, इनमें से कोई नहीं। तो एक मैंड्रिल का प्रयोग हम लोग जो करते हैं उसका प्रयोग करते हैं मैंड्रिल का प्रयोग हम लोग कि इनमें से। तो देखिए लेथ मैंड्रिल एक प्रकार की जाब को पकड़ने का साधन है। कभी-कभी पतले तथा लंबे कार्यखंड की बाहरी सतह पर मशीनन की आवश्यकता पड़ती है जिन्हें, जिनमें मशीनी छेद होता है, जैसे बुश, स्लीव, गियर खंड आदि। इस कार्य के लिए मैंड्रिल का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे हमारा जो था, यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। 53 नंबर क्वेश्चन है कि लेथ पर लीड स्क्रू किस प्रकार का चूड़ी रखता है। तो देखिए जो लीड स्क्रू रहता है यह रहता है हमारा सिंगल स्टार्ट। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, सिंगल स्टार्ट। लेथ पर लीड स्क्रू तथा वाइस का जो स्क्रू रेखीय गति पारेषण के काम आते हैं। स्क्रू के एक घुमाव में उसके द्वारा चली गई अच्छी दूरी लीड कहलाती है। एकल चूड़ी यानी कि सिंगल थ्रेड की दिशा में लीड पिच के बराबर है होती है, लेकिन द्वि डबल स्टार्ट थ्री स्टार्ट आदि चूड़ियों की दशा में लीड उनकी पिच की क्रम से दोगुनी और तीन गुनी होती है। लेड का लेथ का जो लीड स्क्रू रहता है वह सिंगल स्टार्टर होता है। लेड स्क्रू पर क्या होता है, एकमी थ्रेड बनी होती है और जिसका एंगल होता है हमारा 29 डिग्री होता है। अब हमारा 54 नंबर का क्वेश्चन कि कटिंग प्रोसेस के पैरामीटर क्या हैं। तो कटाई प्रक्रम के जो पैरामीटर हैं, ऑप्शन है cutting speed, feed, depth of cut, कटाई चाल, भरण व फिट कट की गहराई, ये सभी हैं। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि कटिंग स्पीड भी है, फीड भी है और डेप्थ ऑफ कट, इन तीनों का प्रयोग करते हैं कटिंग ऑपरेशन में। तो आप क्यों ये सब सिंगल सिंगल है तो इसलिए यहाँ पे ये नहीं सही होगा। सही क्या होगा कि ये तीनों हैं कि कटाई चाल, कटाई भरण चाल और भरण व कट की गहराई, ये तीनों हैं। तो कटाई प्रक्रम को कटाई गति, भरण तथा कटाई की गहराई प्रचालों द्वारा बताया जाता है। टूल के कटाई कोर के सापेक्ष वर्कपीस की जो गति होती है और कटाई गति होती है कहलाती है।
यह एम एम पर सेकेंड या मीटर पर मिनट में व्यक्त की जाती है। वर्कपीस तथा टूल के एक चक्कर में टूल जितनी दूरी से वर्कपीस के अंदर प्रविष्ट होता है उसे हम लोग फीड कहते हैं। पचपन नंबर क्वेश्चन है कि कटिंग टूल मटेरियल में निम्न गुण होना चाहिए। ऑप्शन है hard hardness, wear resistance, toughness, उपरोक्त सभी। तो कटिंग टूल मटेरियल में जो गुण होता है यह रहता है कि हार्ड हार्डनेस भी रहता है, वियर रेजिस्टेंस भी होना चाहिए और टफनेस भी होना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। मशीनन की सभी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए केवल एक टूल पदार्थ सर्वश्रेष्ठ नहीं हो सकता है। किसी भी एक टूल पदार्थ में ताप कठोरता, घिसाव प्रतिरोधी, कड़ापन तथा कम घर्षण गुणांक यानी कि लो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन, तो लो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन आदि गुण होने चाहिए। छप्पन नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा साधन कटिंग स्पीड के चयन को प्रभावित नहीं करता? ऑप्शन है टूल का पदार्थ, वर्कपीस का पदार्थ, वर्कपीस का व्यास, किया जाने वाला ऑपरेशन। तो कटिंग स्पीड के चयन को जो प्रभावित नहीं करता है वह रहता हमारा कि वर्कपीस का व्यास नहीं रहता है, कटिंग स्पीड को प्रभाव नहीं डालते। जबकि टूल पर मटेरियल और वर्कपीस मटेरियल और किया जाने वाला ऑपरेशन ये सब कटिंग स्पीड को प्रभावित करते हैं। देखिए यहाँ पे वही दिया है कि वर्कपीस का व्यास कटिंग स्पीड को प्रभावित नहीं करता है, जबकि टूल का पदार्थ, वर्कपीस का पदार्थ और इस पर किया जाने वाले ऑपरेशन जैसे कि टर्निंग, टेपर टर्निंग आदि पर निर्भर करता है। कटिंग स्पीड पर निर्धारित जॉब के पदार्थ जैसे मुलायम, कठोर आदि पर होता है। टूल पदार्थ को तीन भागों में वर्गीकृत करते हैं, जैसे कि ferrous tool material, non ferrous tool material और non metallic tool material. 57 number question है, निम्न में से Lathe टूल में कौन सा एंगल चिप के आसान बहाव के लिए सहायक होता है? ऑप्शन है rake angle, front clearance angle, side clearance angle, back clearance angle. तो देखिए Lathe टूल में जो एंगल चिप के आसान बहाव के लिए सहायक होता है वह हमारा एंगल रहता है रैक एंगल। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, रैक एंगल। संदर्भ लाइन तथा रैक फेस के बीच के एंगल को हम लोग रैक एंगल कहते हैं। यह एंगल चिप के बहाव में सहायक होता है, यह पॉजिटिव या निगेटिव हो सकता है। कठिनाई से काटे जाने वाले पदार्थ के लिए निगेटिव रैक एंगल रखा जाता है, अधिक उपयुक्त होता है, और सीमेंटेड कार्बाइड टूल को निगेटिव रैक एंगल दिया जाता है। 58 नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से किस एंगल को मापने बनाने के से वर्कपीस के साथ औजार की बॉडी रगड़ नहीं खाती है? ऑप्शन है rake angle, helix angle, clearance angle, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जिस कोण को बनाने के लिए वर्कपीस के साथ जो टूल होता है उसकी बॉडी रगड़ नहीं खाती है वह हमारा रहता है कि क्लियरेंस एंगल अगर रहे सही है तो क्या होता है कि जो वर्कपीस रहता है और टूल बॉडी के साथ रगड़ नहीं खाता है। तो पदार्थ को काटने के लिए हम लोग टूल की पर्याप्त शार्प कटिंग एज होनी चाहिए, अर्थात पर्याप्त क्लियरेंस देकर गाइड करना चाहिए। क्लियरेंस एंगल देने से केवल कटिंग एज को ही मशीन करने वाले एज के साथ टच करना पड़ता है और औजार की बॉडी रगड़ खाने से बच जाती है।
59 नंबर क्वेश्चन है कि लेथ पर चिप ब्रेकर तब आवश्यक होता है जब, देखिए कि लेथ पर चिप ब्रेकर हम लोगों के लिए तब आवश्यक होता है जब क्या हो कि हम लोग डक्टाइल मटेरियल की टर्निंग कर रहे हों और चिप को तोड़ना हो तो हम लोग वहाँ पे चिप ब्रेकर का प्रयोग करते हैं। चिप ब्रेकर टूल से टर्निंग करने में विभिन्न धातुओं को विभिन्न आकार के चिप्स निकलते हैं। अपेक्षाकृत भंगुर धातुओं जैसे कास्ट आयरन या ब्रोंज की मशीनन करते समय चिप अनियमित आकार के रूप में निकलते हैं, जिसे सेगमेंटल चिप कहते हैं। तन्य धातुओं जैसे मुलायम स्टील, एल्युमिनियम आदि की मशीनन में टूल के ऊपर घुंघराले चिप निकलते हैं, जिसे लगातार निकलने वाले चिप कहते हैं। इसे तोड़ना आवश्यक होता है क्योंकि यह सरफेस को खराब करती है और ऊष्मा भी उत्पन्न करती है। साठ नंबर क्वेश्चन है कि औजार का सामर्थ्य किस एंगल पर निर्भर करता है? ऑप्शन है rake angle, cutting angle, clearance angle और लिप एंगल। तो देखिए जो टूल का सामर्थ्य होता है, स्ट्रेंथ, यह हमारा निर्भर करता है रैक एंगल पर। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, रैक एंगल। देखिए कोई कोई कहेंगे कि यहाँ पे लिप एंगल भी होगा, जो कि सही तो होना चाहिए लिप एंगल, लेकिन क्या होता है कि एग्जाम में जब आता है तो वहाँ पे अक्सर सभी लोग रैक एंगल ही को टिक करते हैं। तो यहाँ पे हमें भी एग्जाम की दृष्टि से चलना है तो हमें रैक एंगल पर ही टिक करके आना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा ए आंसर ही करेक्ट होगा, rake angle. Lip clear lip angle पे हमें नहीं टिक करना है, सिर्फ रैक एंगल पे क्लिक करना रहेगा वहाँ पे ऑप्शन पे। तो आप लोग याद रखिएगा यहाँ पे कि जो टूल का स्ट्रेंथ होता है हमारा रैक एंगल पर निर्भर करता है, लिप एंगल पर नहीं। देखिए यहाँ पे दिया है कि टूल का सामर्थ्य रैक एंगल पर निर्भर है, निर्भर करता है। रैक एंगल पॉजिटिव या निगेटिव हो सकता है। रैक एंगल पदार्थ के मशीनन के ऊपर निर्भर करता है कि पॉजिटिव होगा या निगेटिव एंगल होगा। रफ टर्निंग के लिए सीमेंटेड कार्बाइड टिप और औजार में प्रायः निगेटिव रैक का प्रयोग किया जाता है। निगेटिव रैक से कटिंग एज अधिक मजबूत बन जाता है। पॉजिटिव रैक होने से कोण अधिकतर mild steel, carbon steel, cast iron, brass और ब्रोंज आदि के लिए हम लोग प्रयोग करते हैं। 61 नंबर क्वेश्चन है कि लेथ मशीन पर एक कटिंग टूल द्वारा निम्न में से कौन सी प्रक्रिया की जा सकती है? ऑप्शन है शेपिंग, टर्निंग, मिलिंग और ग्राइंडिंग। तो लेथ मशीन पर एक कटिंग टूल के द्वारा हम लोग जो प्रक्रिया कर सकते हैं वह हमारा रहता है टर्निंग। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, टर्निंग। लेथ मशीन पर हम लोग कटिंग टूल के द्वारा turning operation, facing, chamfering, parallel turning, taper turning आदि प्रक्रिया कर सकते हैं, जबकि शेपिंग क्रिया शेपर मशीन पर की जाएगी। मिलिंग ऑपरेशन हमारा मिलिंग मशीन पर की जाए और जो ग्राइंडिंग पहिया रहता है जब के द्वारा हम लोग ग्राइंडिंग मशीन के द्वारा ही कर सकते हैं। तो लेथ पर सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का प्रयोग करते हैं, जबकि मिलिंग मशीन पर मल्टी पॉइंट कटिंग टूल का प्रयोग करते हैं। कटिंग फ्लूइड प्रयोग किया जाता है किसके लिए प्रयोग करते हैं? ऑप्शन है औजार को ठंडा करने के लिए, वर्कपीस को ठंडा करने के लिए, सरफेस फिनिश सुधारने के लिए, उपरोक्त सभी। तो देखिए कटिंग फ्लूइड का हम लोग जो प्रयोग करते हैं औजार को भी ठंडा करने के लिए, वर्कपीस को भी ठंडा करने के लिए और सरफेस फिनिश सुधारने के लिए भी करते हैं। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी।
धातु के कर्तन के समय कटिंग फ्लूइड का प्रयोग किया जाता है क्योंकि धातु के कटिंग के दौरान औजार गर्म हो जाता है, साथ ही वर्कपीस भी गर्म हो जाता है। कटिंग द्रव के प्रयोग के से औजार एवं वर्कपीस दोनों को ठंडा रखा जाता है। कटिंग द्रव के प्रयोग के कारण सरफेस फिनिश अच्छी आती है। स्टील के मशीनों के लिए प्राय सोल्यूबल ऑयल का प्रयोग कर्तन द्रव के रूप में हम लोग प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। सिक्सटी थ्री नंबर के क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दें कि सेंटर ड्रिल बनाने के लिए निम्न में से कौन सा पदार्थ है यानी मटेरियल प्रयोग हम लोग करते हैं। ऑप्शन है cast steel, mild steel, cast iron, high speed steel. तो देखिए जो सेंट्रल ड्रिल रहता है इसको बनाने के लिए हम लोग जो मटेरियल यूज करते हैं वह मटेरियल रहता है हमारा हाई स्पीड स्टील। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट होगा। तो सेंट्रल ड्रिल को हाई स्पीड स्टील से बेलनाकार आकार में बनाया जाता है। इसमें प्लेन ड्रिल और काउंटर सिंक होता है जिसे हार्ड करके ग्राइंड किया जाता है। यह मानक साइजों में पाया जाता है। इसका प्रयोग सेंटर होल की ड्रिलिंग और काउंटर सिंकिंग करने के लिए प्रयोग करते हैं। कटिंग फ्लूइड के दो मुख्य उद्देश्य क्या होते हैं? तो देखिए कटिंग फ्लूइड का जो मेन उद्देश्य होता है कि ठंडा भी करना होता है और अच्छी फिनिश करना भी होता है। तो सिक्सटी फोर का यहाँ पे सॉरी यहाँ पे हमारा सी आंसर करेंगे, ठंडा करना तथा चिप को दूर करना कटिंग फ्लूइड का कार्य होता है कि ठंडा तथा चिप को दूर करने का कार्य होता है। तो देखिए यहाँ पे दिया कि कटाई टूल जो होता है कटिंग कटाई तरल यानी के जो उद्देश्य होते हैं होता है कि क्रिया के अंतर्गत टूल और वर्कपीस को ठंडा रखता है। औजार और वर्कपीस के बीच क्या होता है, घर्षण कम करता है, टूल का जीवन काल बढ़ाता है और अपने साथ कटी धातु तथा धूल बहा ले जाता है और मशीनन के अंतर्गत उपजी हीट जो उपजी हीट रहती है उसको अपने साथ बहा ले जाता है। सिक्सटी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि पीतल के मशीनन के लिए उच्च चाल इस्पात एकल बिंदु कटाई टूल का पश्च रैक एंगल कितना होता है, पाँच डिग्री, दस डिग्री, जीरो डिग्री, सात डिग्री। तो यह जो हमारा एंगल होता है ये हमारा होता है जीरो डिग्री। तो यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा जीरो डिग्री। पीतल के मशीनन के लिए हाई स्पीड स्टील या एच एस एस जिसे हम लोग बोलते हैं shortcut, single point cutting tool का बैक रैक एंगल जीरो डिग्री होता है। सीमेंटाइड सीमेंटेड कार्बाइड टूल पर निगेटिव रैक एंगल दिया जाता है। हाई स्पीड स्टील लगभग 900 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर अपनी कठोरता बनाए रखता है। छाछठ नंबर क्वेश्चन है कि टूल द्वारा कार्यखंड के एक चक्कर में चली गई दूरी को हम लोग क्या कहते हैं? ऑप्शन है feed, depth of cut, tool speed, cutting speed. तो देखिए टूल द्वारा वर्कपीस की एक चक्कर में चली गई दूरी हमारी कहलाती है फीड। तो यहाँ पे हमारा ये आंसर करेक्ट हो जाएगा फीड। कटाई औजार द्वारा कार्यखंड की सतह पर किसी निश्चित स्थिति से प्रत्येक बार गुजरने में चली गई दूरी कटाई औजार का भरण कहलाता है। इसकी इकाई मिलीमीटर प्रति चक्कर होता है। कटाई औजार द्वारा एक बार या एक कट में काटी गई पदार्थ की सतह की मोटाई को कटाई की गहराई कहते हैं। इसे सामान्यतः मिलीमीटर में मापी जाती है। मशीन की सभी संक्रियाओं के अंतर्गत औजार के कटाई किनारे के सापेक्ष वर्कपीस की गति को कटाई कहते हैं। इसे मीटर प्रति मिनट में मापा जाता है। सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि मशीन चेजर का प्रयोग किया जाता है किसके लिए? आपने इंटरनल थ्रेड बनाने के लिए, एक्सटर्नल थ्रेड बनाने के लिए, आंतरिक चूड़ियाँ तथा बाह्य चूड़ियाँ दोनों के लिए, बाहरी सतह की बाहरी सतह की को प्लेन करने के लिए। तो बाहरी सतह को प्लेन करने के लिए है। तो देखिए जो मशीन चेजर रहता है इसका प्रयोग हम लोग करते हैं आंतरिक चूड़ी और बाह्य चूड़ी दोनों को बनाने के लिए हम लोग मशीन चेजर का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। जो मशीन चेजर होता है ये हमारा मल्टी पॉइंट कटिंग टूल होता है, जिसका प्रयोग आंतरिक और बाहरी दोनों प्रकार के चूड़ियाँ काटने के लिए प्रयोग करते हैं। बाहरी चूड़ियाँ बनाने के लिए इन चेजरों को सेल्फ ओपनिंग डाई हैंड में और आंतरिक चूड़ियाँ बनाने के लिए हम हम लोग क्या करते हैं, कोलैप्सिबल टैप होल्डर में पकड़ते हैं। चूड़ियों के कौन कौन से ग्रेड होते हैं? ऑप्शन है फाइन ग्रेड, मीडियम, कोर्स, ये सभी। तो देखिए चूड़ियों के क्या होते हैं, यह सभी होते हैं। तो फाइन ग्रेड भी होता है, मीडियम ग्रेन भी होता है और कोर्स ग्रेन भी होता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो देखिए चूड़ी के तीन ग्रेड होते हैं, जैसे कि फाइन ग्रेड, मीडियम ग्रेड और कोर्स ग्रेड। फाइन ग्रेड वाली चूड़ियाँ मापन कार्यों में प्रयुक्त होने वाले स्पिंडलों पर प्रयोग की जाती हैं। मध्यम ग्रेड की जो चूड़ियाँ होती हैं सामान्यतः चल स्पिंडलों पर गति पारेषण में काम आती हैं और जो रुक्ष चूड़ियों का उपयोग हम लोग स्क्रू आदि पर अस्थायी जोड़ बनाने के लिए करते हैं। चूड़ियों का निर्माण डाई टैप तथा डाई स्टॉकों की सहायता से हाथ और मशीनों के द्वारा करते हैं। हाई स्पीड स्टील में परसेंटेज ऑफ कार्बन आपको बताना है। तो देखिए जो हाई स्पीड स्टील रहता है इसमें जो परसेंटेज रहता है यह हमारा परसेंटेज रहता है जीरो दशमलव आठ से एक दशमलव पाँच परसेंट। तो हाई स्पीड स्टील में जो कार्बन परसेंटेज रहता है दशमलव आठ से एक दशमलव पाँच परसेंट तक पाया जाता है, जबकि मध्यम कार्बन इस्पात में दशमलव चार पाँच से दशमलव आठ प्रतिशत कार्बन पाया जाता है और जो माइल्ड स्टील रहता है इसमें दशमलव एक पाँच से दशमलव चार पाँच प्रतिशत तक कार्बन पाया जाता है। कास्ट आयरन में कार्बन की जो परसेंटेज मात्रा होती है वह दो परसेंट से अधिक होती है। अब हमारा सत्तर नंबर क्वेश्चन कि साइड कटिंग कोर तथा एंड कटिंग कोर के बीच का एंगल क्या कहलाता है? ऑप्शन है nose angle, clearance angle, end relief angle, side relief angle. तो साइड कटिंग कोर तथा एंड कटिंग कोर के बीच का जो एंगल होता है ये हमारा कहलाता है नोज एंगल। तो यहाँ पे हमारा ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, nose angle. Side cutting core तथा एंड कटिंग कोर के बीच का एंगल नोज एंगल कहलाता है। बड़ी नासिका त्रिज्या औजार को मजबूती देती है और रफिंग कट के लिए प्रयोग की जाती है। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि मेटल कटिंग के दौरान कुल उत्पन्न ऊष्मा में से चिप द्वारा ऊष्मा ली जाती है। तो देखिए ये जो लिया जाता है तो यह हमारा 50 से 70 परसेंट चिप ले जाता है। तो देखिए यहाँ पे दिया है कि धातु कटाई के दौरान कुल उत्पन्न ऊष्मा में से चिप द्वारा 50 से 70 परसेंट ऊष्मा ली जाती है। ब्रिटाइल मटेरियल में मशीनन में डिसकंटिन्यूअस चिप बनता है और माइल्ड स्टील की मशीनन में कंटिन्यूअस चिप बनता है। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि स्टेनलेस स्टील में कौन कौन से तत्व होते हैं? तो देखिए जो स्टेनलेस स्टील रहता है उसमें हमारे निकिल, क्रोमियम, आयरन और कार्बन ये चार तत्व होते हैं स्टेनलेस स्टील में। तो यहाँ पे हमारा ये आंसर करेक्ट होगा। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि से Lathe शेपर और प्लेनर में किस प्रकार का टूल प्रयोग किए जाते हैं? तो देखिए Lathe शेपर और प्लेनर में हमारा क्या होता है कि single point cutting tool use किया जाता है। Lathe शेपर और प्लेनर में हमारा single point cutting tool use किया जाता है। Lathe शेपर और प्लेनर में single point cutting tool use प्रयोग करते हैं, जबकि मल्टी पॉइंट कटिंग टूल का प्रयोग हम लोग मिलिंग मशीन और ब्रोचिंग मशीन और ग्राइंडिंग मशीन में हम लोग मल्टी पॉइंट कटिंग टूल का प्रयोग करते हैं। चौहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि सिंगल पॉइंट कटिंग टूल क्या रखता है? तो देखिए जो सिंगल पॉइंट कटिंग टूल होता है वह रैक एंगल भी रखता है, कटिंग एंगल और लिप एंगल ये सभी रखता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ एबव। तो देखिए यहाँ पे दिया है कि सिंगल पॉइंट कटिंग टूल के जो एलिमेंट होते हैं क्या होते हैं, लिप एंगल। लिप एंगल क्या होता है कि सिंगल पॉइंट कटिंग टूल के लिए जो साधारणतः लिप एंगल का मान होता है साठ से अस्सी डिग्री होता है। रैक एंगल जो होता है इसे हम लोग रैक एंगल पॉजिटिव या निगेटिव दोनों प्रकार का होता है। ब्रास के लिए जो रैक एंगल होता है ये हमारा जीरो रखते हैं। कटिंग एंगल क्या है कि यह Lathe के औजार के कटिंग एज का मुख्य एंगल है। यह कोण मुलायम पदार्थ के लिए कम और हार्ड पदार्थों के लिए अधिक होता है। टूल लाइफ किसके द्वारा प्रभावित होता है? तो देखिए जो टूल लाइफ प्रभावित होता है यह हमारा प्रभावित होता है डेप्थ ऑफ कट से भी, कटिंग स्पीड से भी और फीड से भी होता है। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ द एबव. तो टूल लाइफ निम्नलिखित कारकों यानी कि फैक्टर पर निर्भर करता है, जैसे कि depth of cut, nose radius, cutting speed और फीड। तो याद रखिएगा कि इसमें नोज रेडियस भी रहता है और इनका जो सही क्रम रहता है कि सबसे ज़्यादा जो आरोही क्रम है सबसे ज़्यादा इसकी कटिंग स्पीड प्रभावित होता है, फिर उससे कम फीड, फिर डेप्थ ऑफ कट, फिर हमारा नोज रेडियस रहता है। निगेटिव रैक एंगल किसके लिए प्रयोग करते हैं? तो देखिए ऑप्शन है आपके सामने, कार्बाइड टूल भारी भारों के लिए और कठोर पदार्थों उपरोक्त सभी के लिए। तो जो निगेटिव रैक एंगल हम लोग कार्बाइड टूल के लिए भी यूज करते हैं, भारी यानी कि हैवी लोड के लिए भी यूज करते हैं और हार्डर मटेरियल के लिए भी यूज करते हैं। यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, all of these. Negative rake angle का प्रयोग कार्बाइड टूल, हैवी लोड और कठोर पदार्थों के लिए प्रयोग किया जाता है। सिंगल पॉइंट कटिंग टूल पर पॉजिटिव तथा निगेटिव दोनों एंगल दिए जाते हैं। ब्रास की मशीन के लिए रैक एंगल शून्य रखते हैं और सीमेंटेड कार्बाइड टूल के लिए समकर्तन औजार कमज़ोर होते हैं, सीयर कर्तन में कमज़ोर होते हैं। सिरेमिक कटिंग टूल होते हैं, ऑप्शन है टिप के रूप में उपलब्ध, कम बंकन सामर्थ्य और भंगुर, एल्युमिनियम ऑक्साइड पाउडर के बने होते हैं, उपरोक्त सभी।
तो देखिए ये जो रहते हैं ये क्या होता है, टिप के रूप में भी उपलब्ध होते हैं, कम बंकन सामर्थ्य और भंगुर भी होते हैं और एल्युमिनियम ऑक्साइड पाउडर के बने होते हैं। तो यहाँ पे हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। सिरेमिक को सस्ते एलाइंग एलिमेंट के साथ मिलाया जाता है जो कार्बाइड से बेहतर होते हैं। सिरेमिक टिप का प्रयोग प्रायः फिनिश और सेमी फिनिश के लिए प्रयोग किया जाता है। सिरेमिक कर्तन औजार कम बंकन सामर्थ्य के तथा भंगुर होते हैं और साथ ही एल्युमिनियम ऑक्साइड पाउडर के बने होते हैं। अठहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि वीटी का पावर एन इक्वल टू सी के संबंध में कार्बाइड टूल के लिए एन का मान कितना होता है। तो देखिए ये जो एक्सपोनेंशियल कांस्टेंट एन रहता है, यहाँ पे एन का मान टूल मटेरियल के लिए अलग अलग होता है। तो कार्बाइड टूल के लिए एन का मान जो होता है ये हमारा होता है दशमलव दो से दशमलव दो पाँच होता है, यानी कि दशमलव दो जीरो से दशमलव दो पाँच होता है। तो यहाँ पे हमारा बी आंसर करेक्ट होगा। तो वी टी का power N equal to C के संबंध में जहाँ एन के हमारे एक घातांक है, यानी कि एक्सपोनेंशियल कांस्टेंट है, जो औजार और वर्क पीस के मध्य कारखंड पर निर्भर करता है। और जहाँ पर सी हमारा क्या है, कांस्टेंट है। तो एन का मान देखिए अलग अलग मटेरियल के लिए अलग अलग होता है। तो देखिए जो हाई स्पीड स्टील के लिए क्या होता है हमारा दशमलव एक से दशमलव दो होता है। कार्बाइड टूल के लिए एन का मान होता है दशमलव दो से दशमलव दो पाँच और सिरेमिक टूल के लिए होता है दशमलव चार से दशमलव पाँच पाँच। और देखिए यदि टूल लाइफ घटती है तो कटिंग स्पीड क्या होती है, बढ़ती है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा आज लेथ मशीन पर क्वेश्चन खत्म होता है। अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जिन लोगों ने वीडियो को शेयर नहीं किया है वो लोग वीडियो को शेयर जरूर कर दें अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.